एक ओल्ड मैन और एक यंग लड़की ये तोरों बातरों में फर्स जाते हैं ओल्ड मैन एक जनरलीस था और इसके इंटरिव्य लड़की लेना चाहते थी पर इसकी इंटेंशन कुछ अलगी थे एक फ्रेंशन करने वाला हूँ एक आइंट ओफ हैंग आट मूवी है तो इसके कनवसेशन को आप रिलाइस करकर उच खाते हुए एंज़ॉइ कर सकते हो तो बिना किसी दरी के एक स्प्रेंशन स्टार्ट करते हैं मुवी स्टार्ट होती है और हम हमारे मैन क्यारेटर को जिसका नाम है मिगल इसे एक होटेल में राइट करता देख सकते हैं ये न्यूस वैपर के लिए राइट करते हैं और ये बहुत फेमस राइटर है अज उसे मिलने के लिए लड़के आई जो मारी और एक मैन क्यारेटर है इसका नाम है एंजला एंजला अजला अज मिगल का इंटर्वु लेना चाहती थी वो भी अच्छे से राइट करना चाहती है एक अच्छी जनरलिस बनना चाहती है मिगल एंजला को कुछ और लगल करने के लिए गयता है उसने बहुत पहले एक आदमे के बारे में आर्टिकल लिखा था उसके बारे में बात करा था रहता है मैंने उसके बारे में आर्टिकल लिखा पर इसके बाद ही उसके डेट हो गई थी तो हमने वो पब्लिश नहीं किया वो और उसका पब्लिश है यह बहुत ही क्लोस थे एंजला बुछती है कि आफिस में सबसे तुम क्लोस थे मेगल गरता है एक जगह पर अगर तुम 25 एरेस तक काम करो तुस सिर्फ एक दूसरे को मारना ही बाकि रहता है मेगल ने बहुत स्टेट फॉरोड उसे जो जाई होता है इसके बारे में बोल लाता है इस टाइप का गैरेक्टर है एंजला ने कोका कोला ओर्डर गया था इसकी एक स्टीब उसे मांग लिए मेगल को डॉक्टर ने कोका कोला, टोबय को इस तरही की चीज़े खाने के लिए मना किया है पर फिर भी वो मानता गया वो एकी टाइम बस होकिन भीगरता है कोका कोला पीता है और टोबय को भीगरता है उसे लगता है कि अगर इस तरीके से उसकी date हो जाए तो इसका blame इस सारी चीजों में equally distribute हो जाएगा एंजला ने अपने writing मिगेल को दिखाने के लिए live होई थी जो मिगेल को इतनी जादा पसंद नहीं आती वो गहता है तुम्हारा article बहुत जादा long है अगर तुम्हें publish होना है तो इस जारा short होना चाहिए एंजला ने मिगेल की writing style भी copy की थी तो गहता है तुम्हारी writing style जारा unique होनी चाहिए तुम्हारे words लोगों को pinch करने चाहिए तब इ article perfect बनता है तो write कैसे करना है यह कोई भी सिखा नहीं सकता यह अंदर से आना चाहिए यही reason था एंजला ने अपने college में writing की कोई भी lesson लिये नहीं थे क्योंकि यह सिखा नहीं जा सकता बात करते बद मिगेल ने एंजला को अपने पास बोला लिया था मिगेल एंजला को अपने coach से चावी निकालने के लिए कहता है वो गहता है एक मेरी painter friend की है जो weekend के लिए बाहर गया हुआ है तो मैं call करने से पहले मैंने चावी उससे ले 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 थी इसके बाद मैंने मेरे luck try किया मिगेल एंजला को अपने साथ वहां लेकर जाना चाहता था वो से कहता है इंटर्व्य लेते बाद हमारे भीच कोई भी distraction नहीं आना चाहिए यह वहाँ पर पोछे मिगेल एंजला को tea वेगला देता है यहाँ बर अलग-अलग paintings पड़ी हुई थी तो मिगेल गहता है painting ये art form मुझे बहुत अच्छा लगता है जब आप painting करते हो उसके बाद भी colors को smell कर भाते है physically इसे enjoy कर भाते है पर writing का उस तरीके से कुछ भी नहीं है एंजला ने glasses लगाए थे तो उसने वो निकाल लिया उसके बाद उसे kiss कर लेता है इसके बाद मिगेल ने गओ ये आज कर मुझे kissing में कोई भी interest नहीं है जैसा age वरता गया वैसे interest चला जाता है उसने फिर उसे कबड़े निकालने के लिए कहे उसका मानना था कि एंजला उससे कुछ सिखने वाली है तो उसके बतले में उसे भी कुछ मिलना चाहिए वो उसे clearly बोल देता है कि मुझे जो चाहिए कि मैंने तुमी clearly बता दिया इसे जाए तो तुम और कुछ भी expect नहीं कर सकते है इसका मतलब यह नहीं कि तुम talented नहीं है पर physically में तुमसे attracted हूँ आज कल में किसी भी लड़की को seduce नहीं कर बाता जब यंग था तब की बात अलग थी अगर आज एंजला के साथ उसका कुछ हुआ तो इसके बारे में वो लिखने वाला है एंजला को ज़रा uncomfortable लगा तो यहां से वो चली जाती है थोड़ी देर में mind change करकर फिर से वो वापस आगे उसने अपने कपड़े निका ले मेगल ने अपने फ्रेंड की कलर लेकर उसके बाड़ी पर वो ड्रॉ करता है इनकी भीस में अब तक फिजिकली कुछ भी नहीं हुआ इसके बाद एंजला शावर लेने के लिए चली जाती है मेगल भी उसके पीचे बीचे आया उसने डूर लॉक किया वो भी शावर लेता शावर लेने के बाद एंजला ने का कि अब मुझे यहाँ से जाना है इस सब वो नहीं कर सकती मेगल कोई बात सुनकर बुरा लगा पर एंजला जब यहाँ से जा रही थी तो बातरूम का डूर ही ओपन नहीं होता यह डूर खराब था पर मेगल का फ्रेंट उसे बताना भूल गया था एंजला इसे खोलने का बहुत ट्राय करती मेगल ने भी ट्राय किया पर दोनों से खुल नहीं पाता एंजला बातरूम की छोड़ी सी खिड़की से हेल्प मागने की कुशिश करती है पर मेगल ने उसे का कि प्लीज ऐसा कुछ भी मत करो अगर हम दोना इस साथ पकड़े हैं तो तमाश हो जाएगा कोई फेमस राइटर है तो इस स्कैनल भी बन सकता है मेगल ने कहा कि मेरा फ्रेंट दो दीन तब वापस नहीं आएका इतना टाइम में उसकी वाइप पुलिस को कॉल कर देगी एंजला गया थी कि मेरे पैरेंट्स उससे पहले ज़रा जादा वरीड हो जाएंगे यह इन दोनों के लिए ब्रॉल्लम था तो फिर से घड़की से आवाज लगाने लग जाते है पर इने कोई भी सुन नहीं पा रहा था मेगल कहता है हमारी सिचुएशन दोधी अजीब है एक तो कॉमेडी हो सकती है या फिर ट्रैजेडी एंजला ने कहा कि अगर हम सेफली यहाँ से निकल गए तो एक कॉमेडी होगी अगर मेरे पैरेंट्स को पता चल क्या तो एक ट्रैजेडी में कनवर्ट हो जाएगी मेगल बुछता है कि तुम्हारे फादर क्या करते है एंजला ने कहा कि वो मिलिटरी में है उनका नाम उसने उसे बता है तो मेगल उन्हें जानता था एंजला की बड़ी सिस्टर को भी हो जानता उन दोनों में 17 एयर्स का डिफरेंस है मेगल कहता है कि जब वो एक्टिंग लास में थी तो हम दोनों फ्रेंड्स हुआ करते थे वाइप चॉल में उसे लाइक करता था पर उन दोनों के बीच में कुछ भी नहीं हुआ मेगल बहुत ही वरीड था कि उसके वाइप पुलिस को बुला लेगी उसे एक राइटर के स्टोरी याप है राइटर हमेशा अपनी वाइप पर चीट करता था एक दिन वो घर पर ही नहीं आया उसकी वाइप ने उसे एक लेसन टीच करने के लिए इसाब किया था मेगल कहता है कि तुम्हारे डाइड और सिस्टर में कभी बनती नहीं थी वाइजा फाइट करते थे एंजला ने कहा क्यों अब भी करते है एक्चुली एंजला ने अपनी सिस्टर से ही मेगल का नमबर लिया था मेगल कहता है एक बाव मैंने उसे बताया था कि मैं उसे लाइक करता हूँ और उसने मुझे रिजेक कर दिया था अगर उसे बता चला कि हम दोना किस सिचुएशन में तो मैं वड़नर गरता हूँ कि वो करेगी क्या आजकल एंजला की सिस्टर ये बड़ी एक्टर्स बन चुकी है एंजला गयती है कि मेरी सिस्टर को लगता है कि तुम बहुत ही ओवरेटर व्राइटर हो मेगल को सुनकर बुरा लगा पर वो कहता है एक ओरेटर व्राइटर ही इसको अपना करियर बना सकता है एंजला बुछती है लोग क्या कहते है कि तुमें इससे कुछ भी फरक पड़ता है मेगल बुछता है कि अब भी तुम मेरा इंटर्वी ले रही हो मैं तुमें सब आंसाज दूँगा पर इंटर्वी किस तरीके से एंड होती है इस पर ही डिपेंड करेगा वोसे टच करने माला था पर एंजला उसे दूर जा कर वैटी एंजला कहती तुमारे नोवेस बहुत ही अजीब तरीके से थे और फिर भी उन्हें बहुत सारे अवर्स जगिरा मिले मेगल कहता है नोवेल लिखते हो लोग बहुत ज़वधा टाइम लेते मैंने इसे प्रोफेशनली लिखा था हर रोज मैं कुछ तार्गेट रखकर इसे कम्प्रीट कर ही डालता था मेगल एंजला से कहता है कि फिर से क्या है करकर देखो तुम्हारी आवाज सुनकर तुम्हें हेल्प करने के लिए कोई भी आदमी आ सकता है सुन्दर लड़की देखे नहीं और हर आदमी उसे हेल्प करना चाहता है आवाज देने के बाद भी उसे कोई भी सुन नहीं रहा था मिगल फिर से एंजला के पास आ गया उसे कहती है मुझे सिर्फ यहां से जाना है उसके साथ कुछ भी नहीं करना चाहती एंजला फिर से टूर को उपन करने की कुशिश करती है मिगल कहता है कि जब अप यंग होती है तो लगता है कि इस लाइफ में कुछ पॉइंट है वो अपनी लाइफ कुछ अलग तरी किसे जी लेंगे और बात में बदा चलता है कि लाइफ में बहुत सारी चीज़े पॉइंटलिस थी इसवे कोई भी मिनिंग नहीं था हर एक ही कोई ना को तू प्रायोरिटी होती है मिगल एंजला से पुछता है कि ऐसे अटरट है अगर तुम घर पर होती तू क्या करती क्या अपने फ्रेंज के साथ बाहर जाती एंजला को यह सब चीजे पसंद नहीं है वहती है कि मैं बुक्स रीड करती मिगल को जो बुक्स पसंद है यहीं एंजला ने भी पड़ी हुई है पर मिगल करता है हम दोनों के व्यूज इस पर बहुत ही अलग-अलग होंगे जैसे वी क्लासिकल म्यूजिक और एक रॉक बैंड में डिफरेंस होता है मिगल ने फिर ही टॉयलेट किया बहुत है टार के बारे में लोगों ने बहुत सारी चीज़े लिखिये और बागी चीज़ों के बारे में कोई भी नहीं लिखता यह लोगों को जादा रेजुनेट करते है अबने व्यूजिक में इन चीज़ों को तुमें द्हान डगना चाहिए मेगेल हो फ्रस्टेड़ हो रहा था वो गहता है हम दोनों ही आए हम दोनों में एक टेंशन है अगर हम कुछ भी नहीं करते हैं तो टेंशन बढ़ता जाएगा सब कुछ हो जाने के बाद शायद हम एक दूसरे को डिजायर नहीं करेंगे पर फिर भी एड्रेक्शन बहुत ही इंपोर्टेंट है मेगेल भी अब जल्दी से जल्दी यह से निकलना चाहता था उसे बुरा लगता है कि वो सूच कह रहा था वो एक ओर्ड मैन है वो यह यंग लड़की उसके साथ इंडिमिट नहीं हो सकती वो कहता है कि मेरी वाइफ को मैं बहुत प्यार करता हूँ पर फिर भी कभी कभी आपको आइसुलेशन की जरूरत होती है हम दोने यहाँ पर इस तरीके से इस साथ है अगर हमारे बीच में कुछ भी नहीं हुआ पर फिर भी लोगों को लाएगा एक कुछ ना कुछ तो हुआ है यह उसे एक ट्रैजेडी की तरह लगता है एंजला फिर उसके बास आगे वारे दोनों इंटिमेट हो जाते है इसके बाद एंजला को थोड़ी सी भूख लगे थी इस पर मेगिल कहता है मुवीज में मुझे लोगों को उसना कुछ खाते देखना अच्छा लगता है उसने अभी अभी एक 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 एक्शन मुवी देखी थे जो बहुत ही फास्ट थी पर अच्छना उसे उसमें एक आदमी का खाना खाते हुए सीन आ गया उसे लगता है कि उस सीन में एक पीस था एक रियालिटी थी वो बताता है कि राइटिंग भी इसी तरीके से होती है जिस तरीके से जो भी फैक्स है हमें उस तरीके से बताने चाहिए जितना आप रियल लिखोगे उतना ही लोगों को अच्छा लगेगा एंजला अपने व्राइटिंग से वर्ल्ड चेंज करना चाहते थी पर मिगल कहता है वो इसा कुछ भी नहीं होता तुम सिर लोगों के लिए अच्छा लिखने का ट्राइ कर सकते हो बागी कुछ भी तुमारे हाथ में ने मिगल की view से बहुत सारे negate career often वो अच्छा से हमेजा इस तरह के से बात कर रहा था कि हो उससे बहुत ही जादा चोटी है वो अल्मोस अच्छा को डाट रहा है इस तरह के से उससे बात कर रहा था अच्छा को इस पर गुसा आ गया वह गया थी मुझे सब लोग इसी तरह के से ट्रीट करते हैं तुम सिर्फ बड़े हो तुम्हें एक्स्पिरियंस हैं इसका मतलब यह नहीं कि तुम सही हो तुम्हें क्या लगता है यहाँ वर मेरा आना यह तुम में चूज किया था मैं भी तुम्हें चूज कर सकते हैं शाद मुझे भी कुछने कुछ डिफरेंट चाहिए था इसलिए मैं यहाँ पर आए एंजला को गुसा शान्त होने के बाद मिगेल कहता है कि इसी को आवाज लगा कर देखो पर फिर भी कोई भी सुन नहीं पा रहा था एंजला गहती है कि जब मैं छोटी थी तो इस तरह के से ब्रिटेंट करती थी यह मैं एक सिलिबरेटी को मेरा इंटर्वी चल रहा है और आईनी के सामने हमेशा इसी देखती रहती थी मिगेल कहता है लोग अपने आप को जैसे है इस तरह के से एकसेप्ट नहीं कर बात है इसलिए कुछ न कुछ जादा बावर्वर बनने की कोशिश करते है यह बात एंजला ने भी रियलाइस की थी और इसके बात उसने मीरर के सामने इस तरह के से प्रिटेंट करना छोड़ दी सब्जेक को चेंच करने के लिए मिगल गयता है क्या तुम्हें मुवी देखनी है अंजला बुछती कि हम कैसी देख सकते है मिगल ने फिर उसे स्टोरी बताना स्टार्ट किया हो गयता है कि एक फैमिली थी मदर, फादर और उनका एक बेटा था एक दिन अचनलग से बेटे ने अपने बेटा से उठना बंड कर दिया पहले तो भैरेंस को लगा था कि शायद इसकूल नहीं जाना चाहता तो उसने साइकोलोजिस से उसकी बात कर वाए पर फिर भी बेटा मानने नहीं वाला था सैकलोजिस ने पैरेंट से गा कि इस तरीके से आप प्रिटेंड कीजिए कि सब कुछ चीज़े बहुत ही नॉर्मल है बहुत दिन बीतनी गए पर फिर भी अपने बेड़ से उठा ही नहीं फादर और मदर ने फिर डिसाइड किया कि हम इसे लेकर कई फैकिशन पर जाएंगे या लग लग प्रेसिस पर घुमे गुमते गुमते एक जगा पर मेला चल रहा था इस मेले में अपने बेटे को वो बेड़ पर ही लेकर गए वहाँ पर एक लड़की से उसने बात कि वो लड़की भी उसके प्यार में पढ़के उनका बेटा फिर भी बेड़ से उठा ही नहीं उस लड़की को बहुत बुरा लगा और वो भी फिर बेड़ में रहने लगके यह बात देखकर सारे विलेज़ वालों को लगा कि शायदी बीमारी कंटेजस हो सकती है उन्हें यहाँ से बाहर निकाल दिया गया और भी थोड़े दिन बीथ गया एक रात आई जो बहुत ही ब्यूटिफुल थी मदर और फादर एक दुसरे की कंपणी एंजॉय कर रहे थे वो दोनों जंगल में गया और एक दुसरे के साथ इंटिमेट हो गया जब हो वापस आया तो उनका बेटा बेटे से उटकर कही चला गया था उन दोनों ने अपने बेटे को ढूणने की बहुत कोशिश किये और उन्हें और कहीं भी नहीं मिला एंजला पुछती है क्या इस स्टोरी के इंडिंग साइड है मुझे तुमें क्यों सुना रहे है मेगल उसे बता था है कि मदर ने अपने बेटे को ढूणने की बहुत कोशिश की थी उसे मिला नहीं पर इस बात से उख खुश थी उसका बेटा इस तरीके से रह रहा था इस बात से उत तंग आ चुकी थी उसे जो फिलिंग सा रही थी इस बज़े से उसे गिल्टी लग रहा था स्टोरी की तरह ही हमने आज जो भी किया यह गलत था हमें इसके बारे में गिल्टी तो लगे गा ही पर यह अब हो चुका है इसके बारे में ज़्यादा सोचना सही नहीं इसके बाद अगर हम फिर से कभी मिले तो तुम मुझे इग्नोर कर दोगी तुम्हें गिल्टी दो लोगी या पर यही करना सही होगा इसके बाद थोड़े दर में मिल को किसी का आवाजा है वो उस आदमी को बुला कर गयता है कि प्लीज मेरे फ्रेंड को कॉल करो मैं यहाँ पर फर्स चुका हूँ थोड़े दर में मिल का फ्रेंड भी वहाँ पर पहुश गया जिस तरीके से मिले का था कि तुम मुझे अंदेखा करकर यहाँ से चले जाओ कि उसी तरीके से एंजला यहाँ से चले कि जाने से बेले एंजला ने उसे का कि इस सिर्फ एक incident था इस तरीके से मैं उसे treat करूँगी मुझे इसके बारे में कोई पुरा नहीं लगेगा यह सिर्फ उसके लिए एक experience था इसके साथ एक movie एंड हो जाती है अगर हम इस तरीके की hangout movies देखें तो इसमें सिर्फ character को और भी जादा जान देना उनके साथ conversation enjoy करना यह सिर्फ एक point होता है तो इसे type की आज के हमारे movie थी